मध्य प्रदेश की डॉक्टर मोहन यादव की सरकार गौवश और गायों की रक्षा के लिए प्रतिबद्ध है डॉक्र मोहन सरकार ने गौवश और गौशालाओं के लिए कई बड़े फैसले लिए हैं प्रदेश सरकार ने भारतिय नौव वर्ष से अगले वर्ष तक गौव वंश रक्षा वर्ष की रूप में मनाने का फैसला लिया है अब ही ये रिपोर्ट देखिए मद्रप्रदेश सरकार प्रदेश के विकास के लिए जितनी प्रतिबद्ध है उतनी संजीद्गी से सनातन संस्कृती और धार्मिक मान बिंदूओं के समवर्धन का कारे भी कर रही है मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने प्रदेश में गौश संवरक्षन की दिशा में अभूत पूर्व निर्णे लिया है गौश सनरक्षन की दिशा में किये जा रहे प्रयासों को गती देते हुए डॉक्टर मोहन सरकार ने अनुकरने पहल की शुरुवात की है गौश अलाओ के बेहतर संचालन के लिए उन्हें दी जा रही राशी में व्रधी की जाएगी गौश अलाओ के बेहतर प्रभंदन के उपाय किये जा सके कारिकर में देश भर से आए गौशाला संचालक और गौश सेवकों को आश्वस्त करते हुए मोके मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि प्रदेश में चर्नोई की भूमी पर अतिक्रमन हटाने प्रती 50 किलोमीटर पर सडकों पर दुरगटना का शिकार हुई गायों को इलार्च के लिए भिजबाने और सडकों पर बैटने वाले पशुधन को बैटने से रोकने अ अंचायतों को आवश्यक सहयोग और प्रेणा के लिए गौसंवर्धन बोर्ड प्रियास करेगा गायों के लिए गौशालाओ को प्रतिगाय की राशी 20 रुपए से बढ़ा कर 40 रुपए प्रदान की जाएगी अधूरी गौशालाओ का निर्मान पूरा किया जाएगा नई गौशालाओ भी बनेंगी गौसंवर्धन के लिए प्रदेश सरकार प्रतिबद्ध है गौशालाओ के लिए प्रति गाय जो अभी हमारी बिप्त मदद रहती है वो 20 रुपए मिलती थी अप्रति गौवंस वो 40 रुपए प्रति गौवंस दिया जाएगा मोखे मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने आववाहन करते वे कहा कि अगर परियाप्त जगा हो तो गाय अवश्य पाले कहा कि गौवपालक ही गाय का महत्तु समस्ता है हमारे देश में गाय पालना गौशाला चलाना पवित्र कारे है गौशाला संचालन से जादा बेहतर काम यह है कि घर में ही गौवपालन किया जाए मोखे मंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि उनके परिवार में भी गाय पालने की पुरानी परंपरा है आज भी बुजर्ग पिताब बूढ़ी गायों की सेवा करते हैं गाय को मास्वरूप मानते हैं गौवपालक परिवार अगर गाय के दूद का उपयोग करता है तो सेवा में भी पीछे नहीं रहना चाहिए क्रिशी के साथ पशुपालन की परंपरा रही है उन्होंने विश्वास दिलाय कि मध्रदेश सरकार का प्रयास होगा कि गौवण्ष के संबान के साथ दुग्द उत्पादन में व्रधी हो औ गौश अलाय भी आत्म निरभर बने आने पशुप अभ्ध्यारणों से गौव अभ्ध्यारन भिन्न है यह अभ्ध्यारन गौविहार की रोक में देख सितो या विश्चक है और बात महिला दिवस की महिला दिवस के मौके पर सीम विश्नु-देव साय धंतेवाडा पहुँचे सीम ने नकसलियों को बातचीत का ओफर भी इस दोरान दिया और इस दोरान बस्तर के लिए कई बड़ी खोशना हैidas महिला दिवस महिला दिवस के दिन CM विश्णुदेव साय धंतेवाडा पहुंचे यहां CM ने नकसलियों को बाचीत का ओफर दिया उन्होंने कहा कि हम उनसे कहना चाहेंगे कि नकसलवाद को छोड़ें और आम लोगों का जीवन जीएं संबाद करें उनकी क्या प्रॉबलम है उनकी जो जायज मांग होगी उसे सरकार पूरा करेगी अब रादिवासी समाज और गाओं के दूखदर को समझता हो इसलेग किसी भी तरह के भाकावे में नहीं रहकर वह हमलों से संबाद करें और उनक्या चाहते हैं उस पर डायलाग हो बाचीत हो निश्चित रूप से यह भी जैसे समिता जी बता रही थे भी कोई जीना है क्या बस्तर दोरे पर सीम विश्टु देव साय ने कई बड़े ऐलान किये सीम ने बस्तर के सभी जिलों में शक्ति केंद्र बनानी की घोशना की परतेग जिला मुख्याले में जो बस्तर के जिले हैं वहां के परतेग जिला मुख्याले में मा दंतेश्वरी सक्ति केंद्र खोलेंगे और इसके तहत खेल कूद सांस्कृति कती विद्यां पुस्त काले और क्रेच बच्चों का इस सब होगा सीम विश्णुदेव साय ने 36 गड़ पुलिस की उस स्पेशल यूनिट की महिलाओं से मुलाकात की साथ जिले से आय बस्तर फाइटर महिला कमांडो दंतेश्वरी फाइटर से समबाद किया इससे पहले सीम ने मा दंतेश्वरी का दर्शन का राशिरवाद भी लिया दिनेश गुपता दंतेवाडा न्यूज एटीन मध्यप्रदेश 36 गड़ और इसी के साथ इस बुलिटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही वक्त एक ब्रेक का है नमस्कार